हेलो दोस्तों मैं अभी एक नया वीडियो के साथ फिर से आपके सामने पैंडेमिक ने हमारी ऐसी हालत कर दी मतलब हम जैसी गरीबों की ऐसे हालत कर दी कि हम चार पईयों से दो पईयों पे आके हैं अब आप सोच रहे होंगे कि चार पईयों से दो पईये अरे यार मैं पब्लिक ट्रांसपोर्ट की बात कर रहा हूं बस से हम आ चुके हैं अभी बाइक पे तो काफी लोगों को क्या हुआ कि अपने जॉब में जाने के लिए या फिर सेफटी के लिए बहुत लोगों ने अभी बाइक खरीदे आपको पता है पिछले सारों से जो टू हीलर है वो काफी सेल हो चुके है तो उसके बज़े से कि रोड पे आपको बाइक बहुत दिखे है आपको कूल जितना भी दिखाना चाहिए ऐसा मत कीजिए बाल वाल उड़ा के ऐसे जाना वो फिल्मों में बहुत होते थे अभी सेफटी में इसू है तो इस सिचुएशन में हेलमेट तो बहुत ही ज़रूरी है खास करके अभी तो मैं एक हेलमेट के बारे में बात करने तो काफी सारे हेलमेट आते हैं काफी कोश्टली हो चुके हैं तो हमें अब हेलमेट के बाद जब करते हैं तो दो ही नाम आते हैं हमारे सामने स्टड्स और तो मैंने एक हेलमेट खरीदा तो एक्षिल मेरे पास हेलमेट था पहले से एक स्टड्स का तो थोड़ा से हेवी है तो मैंने एक और helmet करीदा तो मैं चाहता नहीं था कि बहुत जादा खर्चा करना फिर भी ये भी नहीं चाहता था कि quality बहुत खराब हो तो मैंने थोड़ा सा देखा कि offer में काफी वार अच्छे helmet भी आते है कम प्राइस में तो ऐसे ये helmet स्टील बड़ की और ये स्टील बड़ एयर है आपको पता है कि एयर जो जो ये जो segment है ना तो स्टील बड़ इसमें अच्छे helmet बनाता है तो ये जो helmet है मुझे हर लिए 850 रूपीज पड़ा यहां पर थोड़ा सी कॉइन मैंने एड किये थे कॉइन से कुछ मैंने माइनस किये थे प्राइस तो उसकी भाबवजुद भी देखा जाए तो ये साइद भीक रहा था 900 तो ये एक बड़िया डील था और डिफिनिटली आप मैं आपको बताने वाला हूं कि थाउजन रुपीज की नीचे मतलब आस पास ऐसा हेलमेट मिलना डिफिनिटली एक अच्छी बात है क्योंकि यह जो स्टील बड़ एयर है यहां पर आपको काफी सारे ऑप्शन है क्योंकि हेलमेट के ओपर यहां पर आपको जो वेंटिलेशन मिलता है ना मतलब एयर पास त तो इसका लाइट वेट है और अच्छी मतलब इस प्राइस में मुझे मिला बहतरीन है मुझे बहुत अच्छा लगा इसका डिफिनिटली बहुत सारे ओफर में आपको शायद इस तरह का यह हलमेट आपको मिल जाए तो डिफिनिटली आप ट्राइक कर सकते हैं कफी पीचर नहीं है सिंबल आपको जास हिलमेट पहनना है ऐसे निकल गए खुद को जस्ट आए मिन चेकिंग से बचने के लिए निकल जाते हैं मगर वहलमेट इतनी सेफ्टी जो सेफ्टी मेजनमेंट जो क्राइटेरिया है उसको फुल्फिल नहीं करते हैं तो उनमें कुछ फ पाफ चलते हैं तो डिफिंटली आप चीक कर सकते हैं यह ह्लमेट पर काफी कम प्राइस में मिल जाएगा ठीक है तो यह ह्लमेट के लिए में मैं तरुन से थाहता की थौप खोल सकते ही जब हवा चल रही है तो आप इसको खोल सकते हैं जाकि थोड़ा सा एयर अपकी अंदर जाए तो यह एक अच्छी बात है कि इसको बंद और खोलना दोनों यह आपके हाथ में तो इसकी जो ग्लास है काफी अच्छी यहां पर एंटी स्क्रैश कहा गया है हलाकि थोड़ी दिन वाद थोड़ी तर दिक्कत आएगी यहां पर काफी सारे स्क्रैश पढ़ जाएंगे मगर मुझे मैं कुछ दिनों से इस्तमाल कर रहा हूं मुझे इतनी प्राप्लेम नहीं हो और बहुत ज़्यादा बारिज में मैंने इसको पहना है तो अंदर पानी वानी विल्कुल भी नहीं जाता है पूरी तरह से ब्लॉक रहता है पूरी तरह से तो इसको ट्राइब कर सकते हैं आफ थाइंक्यू फो वाचिंग प्लीज सब्सक्राइब मैं चैनल काफी सारे प्र सेफटी को देखतो है एक अच्छी तरह से कुछ भी जो आपका अच्छा लगया और से कुछ हेलमेट खरीद लीजिए डिफिनेटल यह मॉन्सून है यहां पर एक्सिडेंट की चांसस बहुत ज़्यादा बढ़ जाते हैं रोड्स काफी स्लिपरी होते हैं गड़े होते हैं बहुत सारी प्रॉब्लेम है तो डिफिनेटली आप द्वड़ा ध्यान रखेएगा अपना चलिए चलते हैं फिर मिलते हैं